नमस्कार, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लिया गया है। सुबह से ईडी के अधिकारी arvind kejriwal के घर में पूछताछ के लिए थे और अब फाइनली ये खबर आ रही है कि arvind kejriwal को शराब घोटाले मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। भरत जी मेरे साथ हैं, बिना देर किए सीधे उनके पास चलेंगे। भरत जी, एक और मुख्यमंत्री जेल में।
जी प्रज्ञा जी, सबसे पहले सबसे सबसे पहले प्रज्ञा जी arvind kejriwal के घर पर उनसे डेढ़ से दो घंटे तक पूछताछ हुई, उनका फोन जब्त कर लिया गया। उसके बाद arvind kejriwal को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है प्रज्ञा जी, और उनकी गिरफ्तारी के बाद प्रियंका गांधी का एक ट्वीट आ गया है। प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया है कि चुनाव के चलते दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री arvind kejriwal को इस तरह टारगेट करना एकदम गलत और असंवैधानिक है। राजनीति का स्तर इस तरह से गिरना ना प्रधानमंत्री जी को शोभा देता है ना ही उनकी सरकार को। अपने आलोचकों से चुनावी रणभूमि में उतरकर लड़िए, उनका डटकर मुकाबला करिए, उनकी नीतियों और कार्यशैली पर बेशक हमला करिए, यही लोकतंत्र होता है। मगर इस तरह देश की सारी संस्थाओं की ताकत का अपने राजनीतिक मकसद को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करना, दबाव डालना, उन्हें कमजोर करना लोकतंत्र के हर उसूल के खिलाफ है। देश ने, देश के विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस के बैंक खाते फ्रीज, फ्रीज कर दिए और तमाम राजनीतिक दलों और उनके नेताओं पर ईडी, सीबीआई, IT का दिन रात दबाव है। एक मुख्यमंत्री जेल में डलवा दिए गए हैं, अब दूसरे मुख्यमंत्री को भी जेल ले जाने की तैयारी हो रही है। ऐसा शर्मनाक दृश्य भारत के स्वतंत्र इतिहास में पहली बार देखने को मिला।
और भरत जी, एक सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी अपडेट आतिशी की तरफ से, आम आदमी पार्टी के नेता हैं, इनकी तरफ से ट्वीट आया है।
जी
एक्स पर इन्होंने लिखा है कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। आतिशी का जो ट्वीट है एक्स पर वो भी एक बार आपको पढ़ के बताती हूँ। आतिशी का ट्वीट है कि we have moved the Supreme Court for quashing the arrest of Delhi CM Arvind Kejriwal by ED. We have asked for an urgent hearing by the Supreme Court tonight itself. यानी आज रात को ही जल्दी हियरिंग हो सकती है arvind kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर के। देखिए तुरंत तुरंत सब कुछ हो रहा है। भरत जी हमारे साथ हमारे सहयोगी अभिनव भी मौजूद है सीधे दिल्ली से। अभिनव, क्या रिपोर्ट है, क्या अपडेट है, जल्दी बताइए।
देखिए, अभी की सबसे बड़ी खबर यही निकल के आ रही है कि arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लिया गया है और अभी arvind kejriwal को फिर से पूछताछ के लिए ईडी दफ्तर भी ले जाया जाएगा, क्योंकि arvind kejriwal के आवास से ईडी दफ्तर की अगर हम दूरी की बात करें तो बिल्कुल दो सौ, दो से तीन सौ मीटर की दूरी है और वहां पे पुलिस पर, पुलिस प्रशासन का पूरा चाक चौबंद है और दिल्ली सरकार के जितने भी मंत्री हैं, जितने भी विधायक हैं और खासतौर पे सबसे अहम बात यह है कि दिल्ली विधानसभा के जो स्पीकर हैं वो भी इस वक्त मौजूद हैं और उनका कहना है कि हम गिरफ्तारी भी देने के लिए तैयार हैं। तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि विधानसभा के स्पीकर यहाँ से गिरफ्तारी देने की बात कर रहे हैं और इसको लेके कल कल का जो कल दिन हो कल का जो दिन है वो काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आम आदमी पार्टी, आपको जब याद होगा अभी से कुछ दिन पहले जब मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी हुई थी, संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई थी, तो तमाम तरीके के प्रदर्शन भी हुए थे। लेकिन अभी अभी की मौजूदा स्थिति है कि अरविंद केजरीवाल के घर के आसपास धारा 144 लगा दी गई है कि आप प्रदर्शन नहीं करते। इसके बावजूद कई कई कार्यकर्ता दिल्ली के आसपास के जो क्षेत्र के हैं, जो वहाँ स्थानीय विधायक हैं, ये तमाम अपने समर्थकों के साथ यहाँ पहुंच रहे हैं और केजरीवाल के समर्थन में यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं। खैर, पुलिस के द्वारा उनको डिटेंड भी किया गया है। ऐसे बहुत सारे विधायक हैं जिनको डिटेंड किया गया है।
खबर आ रही है कि धारा 144 लगा दी गई है। अभिनव, आप दिल्ली में हैं इस समय, केजरीवाल के घर के आसपास 144 लग गई है क्या?
बिल्कुल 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 सर, अभी से कुछ देर पहले ही धारा 144 लगा दी गई है। पुलिस प्रशासन के द्वारा बार बार ये चेतावनी दिया जा रहा है, बाकायदा वहां पे एक बैनर के द्वारा इस बात को कहा जा रहा है कि यहाँ धारा 144 लगा दी गई है, आप लोग यहाँ से चले जाइए। और बहुत सारे ऐसे कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, उनको डिटेंड भी किया जा रहा है। तो ये बड़ी खबर है। और अब देखा जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल को कब उनके घर से निकाला जाए, क्योंकि शाम सात बजे का वक्त था जब ईडी के कुछ अधिकारी वहां पे पहुंचे। उनका कहना था कि हम समन देने के लिए पहुंचे, लेकिन वो समन देने के बहाने जब अंदर घर में घुसे, उसके बाद सौरभ भारद्वाज वहां पहुंचे। सौरभ भारद्वाज वहां पे तमाम तरीके के आरोप भी लगाए सरकार पे, मोदी सरकार को उन्होंने घेरा भी। उसके बावजूद अब अभी इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है कि अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया गया। तमाम लोगों का, तमाम दिल्ली सरकार के जितने मंत्री
प्रज्ञा जी, एक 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 बड़ी खबर, एक बड़ी खबर मेरे पास आ रही है प्रज्ञा जी, अरविंद केजरीवाल इस्तीफा नहीं देंगे, अरविंद
बिल्कुल बताइए, बताइए भरत जी, हाँ बताइए।
जी।
केजरीवाल जेल से ही सरकार चलाएंगे। ये आम आदमी पार्टी की तरफ से साफ कर दिया गया है कि अरविंद केजरीवाल इस्तीफा नहीं देंगे। हेमंत सोरेन की तरह, जैसे हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया था, इससे पहले हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दिया था, अपनी जगह पर किसी और को वहां से मुख्यमंत्री बनाया था, जबकि अरविंद केजरीवाल ऐसा नहीं करने वाले हैं। अरविंद केजरीवाल जेल से ही सरकार चलाएंगे। अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा देने से इनकार कर दिया है, वो इस्तीफा नहीं दे रहे हैं और अरविंद केजरीवाल जेल से ही सरकार चला सकते हैं। अगर अभी ईडी उनको गिरफ्तार कर लिया है, गिरफ्तारी के बाद अगर अब ईडी की कोशिश ये होगी कि ईडी अभी ले जाएगी, पूछताछ करेगी और कल उनको कोर्ट में हाजिर करेगी। अरविंद केजरीवाल को कोर्ट में हाजिर करने के बाद ईडी की यह कोशिश रहेगी कि केजरीवाल को ज्यादा से ज्यादा दिनों की कस्टडी मांगी जाए, न्यायिक हिरासत उनकी ज्यादा से ज्यादा मांगी जाए कोर्ट से, और कोर्ट में यह कहा जाए कि शराब घोटाले मामले में अरविंद केजरीवाल बहुत कुछ छिपा रहे हैं, अरविंद केजरीवाल के पास बहुत सारे राज हैं, अरविंद केजरीवाल बहुत सारी चीजों की कड़ियां हैं, अरविंद केजरीवाल के बिना काम नहीं चल पाएगा।
हम्म हम्म।
और सुरक्षा एजेंसियां या ईडी ईडी को तार नहीं मिल पाएंगे, ईडी उनको बहुत सारी पूछताछ करना चाहती है। ये सारी चीजें, ये सारी चीजें ईडी कल, कल कोर्ट में रखेगी और उसके बाद केजरीवाल की ज्यादा से ज्यादा समय की रिमांड लेने की कोशिश करेगी।
हम्म।
और कल के कल आम आदमी पार्टी की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में ये मामला सवेरे ही ले जाया जाएगा।
बिल्कुल। हम्म।
आम आदमी पार्टी की तरफ से खबर प्रज्ञा जी ये निकल कर आ रही है, ये निकल कर आ रही है प्रज्ञा जी जी सवेरे
भरत जी, सवेरे नहीं, टुनाइट इटसेल्फ, टुनाइट इटसेल्फ ये बात आतिशी ने ट्वीट कर दी है। आज रात को ही कोई बड़ा फैसला हो सकता है भरत जी। सुप्रीम कोर्ट तक अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की बात चली गई है।
नहीं प्रज्ञा जी देखिए, सुप्रीम कोर्ट रात में तो सुनवाई करने से रहा, सुप्रीम कोर्ट रात में सुनवाई करने से रहा, सुप्रीम कोर्ट रात में सुनवाई नहीं करेगा प्रज्ञा जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि रात में कोर्ट खोलकर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करे।
हम्म, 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 हम्म,
सुप्रीम कोर्ट रात में सुनवाई नहीं करेगा, ऐसा दिखाई नहीं देता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कल इस मामले पर सुनवाई कर सकता है। और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी मुझे ऐसा लगता नहीं, जितने मामले मैंने अभी तक देखे हैं ईडी के जो मामले हैं उनमें चाहे मनीष सिसोदिया का मामला हो, चाहे संजय सिंह का मामला हो, चाहे हेमंत सोरेन का मामला हो या और भी कई मामले हो, एक बार अगर ईडी ने गिरफ्तार किया और ईडी एक बार लेकर गई तो आप छह महीने की छुट्टी मानिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अब आप ये समझ लीजिए कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने गिरफ्तार अरविंद केजरीवाल को कर लिया है, तो अरविंद केजरीवाल अब कम से कम चौदह दिन की न्यायिक हिरासत तो मांगेगी ही मांगेगी ईडी कल कोर्ट में।
हम्म, हम्म,
और दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी सुप्रीम कोर्ट में ये कहेगी कि ये टॉर्चर है और चुनाव आ चुके हैं, जब चुनाव सर पर है तब आप सिटिंग सीएम को इस तरीके से गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। और इससे पहले भी ईडी ने गिरफ्तार करने की कोशिश की थी प्रज्ञा जी, इससे पहले ईडी जब सम्मन लेने, सम्मन लेकर पहुंची थी और ये जिद कर रही थी ईडी कि हम अरविंद केजरीवाल के हाथ में ही सम्मन देंगे, हम उनको ही सम्मन देंगे, तो उस मामले में भी बहुत नोकझोंक हुई थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
और उस नोकझोंक के, उस नोकझोंक वाले मामले में अरविंद केजरीवाल सामने नहीं आए थे।
हम्म,
लेकिन इस बार ये दसवां सम्मन कहा जा रहा है ईडी लेकर पहुंची थी। और ये सम्मन देखिए, ये सम्मन सिर्फ ईडी लेकर नहीं पहुंची थी, ईडी के बड़े-बड़े अधिकारी प्रज्ञा जी इस सम्मन के साथ पहुंचे थे। और ईडी, ईडी हर हाल में अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करना चाहती थी और इसीलिए अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है।
हम्म, हम्म,
अब, अब भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक रास्ता दिल्ली के भीतर से साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। प्रज्ञा जी, भारतीय जनता पार्टी जो चाहती थी दिल्ली के भीतर वो हो गया है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में ये चाहती थी कि अरविंद केजरीवाल की राजनीति को खत्म करना, और अरविंद केजरीवाल की राजनीति को खत्म करने, करने के मामले में एक पैर आगे बढ़ा दिया है भारतीय जनता पार्टी ने।
और बड़ी खबर आ रही है भरत जी, बहुत बड़ी खबर आ रही है। हालांकि अभिनव हमारे सहयोगी दिल्ली में ही है, लेकिन ये खबर निकल करके आ रही है कि भारी हुजूम अरविंद केजरीवाल के घर के पास लोगों का आने लगा है, लोग इकट्ठा होने लगे हैं और विरोध प्रदर्शन साफ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से एकाएक अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हो गई है, और ये साफ देखा जा रहा है कि इस वक्त पर अरविंद केजरीवाल की जो गिरफ्तारी है उसे आम आदमी पार्टी बहुत हल्के में बिल्कुल नहीं लेने वाली है। सब लोग बिल्कुल पूरी तैयारी कर चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट भी जाने वाले हैं। अभिनव, आप तो वहीं पर हैं, आप क्या कुछ देख रहे हैं? खबरें आ रही हैं कि भयंकर हुजूम लोगों का इकट्ठा होना शुरू हो गया है, लोग केजरीवाल के घर के पास
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
एक एक आम आदमी पार्टी की तरफ से एक आम आदमी पार्टी की तरफ से ट्वीट किया गया है, जब जब मोदी डरता है ईडी को आगे करता है।
इकट्ठा हो रहे हैं, नारे लगा रहे हैं।
ये आम आदमी पार्टी की तरफ से अभी अभी तुरंत का तुरंत ये ट्वीट किया गया है।
हम्म।
प्रज्ञा जी, जी अपनी बात कंटिन्यू करें।
हम्म, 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 हम्म।
अभिनव जी, क्या अपडेट है बताएं।
हम्म।
देखिए, शाम से ही जब से ये खबर निकल के सामने आई कि ईडी अरविंद केजरीवाल के घर पे पहुंची है, तब से ही कार्यकर्ताओं का यहाँ पे लगातार हुजूम पहुंचा पहुंचने की शुरुआत हो चुकी है। लेकिन अब लगातार जो कार्यकर्ताओं की पहुंचने की जो संख्या है वो लगातार यहाँ बढ़ती जा रही है। पिछले कुछ समय पहले 10-20 कार्यकर्ता आ रहे थे, लेकिन अब जो अभी का जो सिचुएशन है, अभी जो स्थिति है, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हजारों की संख्या में यहाँ कार्यकर्ता दिल्ली की अन्य अन्य हिस्से से लग के आ रहे हैं।
हम्म।
वहां के विधायक जो है, स्थानीय जो नेता है, वो लगातार उनको लेके दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास की तरफ आ रहे हैं। खैर, यहाँ पे धारा 144 भी लगा दिया गया, पुलिस पुलिस प्रशासन के द्वारा पुख्ता इंतजाम किया गया कि क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री, क्योंकि सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री हैं, यहाँ के दिल्ली की जनता है वो यहाँ पे पहुंच रही है। और आतिशी जी ने जैसा कहा, सौरभ भारद्वाज जी ने जैसा कहा कि ये दिल्ली के मुख्यमंत्री के समर्थन में ये लोग आ रहे हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करना इतना आसान नहीं है। खैर, इसके बावजूद भी दिल्ली की मुख्यमंत्री का गिरफ्तारी हो चुका है। अब देखना है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को यहाँ से कैसे निकालती है, क्योंकि दो दरवाजे हैं। हम एक दरवाजे की दिल्ली मुख्यमंत्री आवास के एक दरवाजे की तरफ पुख्ता इंतजाम है, लेकिन दूसरे दरवाजे की तरफ किसी भी व्यक्ति को जाने की इजाजत नहीं है।
हम्म।
लेकिन जनता का जो हुजूम है वो पिछले अगले वाले दरवाजे पे है। अब देखना है कि अरविंद केजरीवाल को किस वाले दरवाजे से निकाला जाता है, पिछले वाले या अगले वाले से, ये देखना काफी महत्वपूर्ण है। और कार्यकर्ताओं का यहाँ पे आने का हुजूम है वो लगातार सिलसिला जारी है, हजारों की संख्या में कार्यकर्ता आ रहे हैं।
हम्म।
केंद्र सरकार के खिलाफ, ईडी सीबीआई के खिलाफ लगातार यहाँ पे नारेबाजी हो रही है। और नारेबाजी में कहा जा रहा है कि जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है। जैसा कि अभी सर ने कहा कि यहाँ पे यह अब कहा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी के द्वारा ट्वीट करके कहा गया कि जब जब मोदी डरता है ईडी सीबीआई को आगे करता है। तो ये जो ना, ये जो नारे हैं ये खास तौर पे हमेशा लगते हैं। लेकिन अब देखना है कि कल का दिन कल का दिन दिल्ली की राजनीति के लिए काफी महत्वपूर्ण दिन होने वाला है, क्योंकि रात में जो कार्यकर्ता, बिल्कुल जो कार्यकर्ता नहीं पहुंचेंगे वो सुबह से दिल्ली के चारों हिस्से से, अब देखना कि पंजाब से क्या पंजाब से कार्यकर्ता पहुंचते हैं, भगवंत मान कब तक दिल्ली पहुंचते हैं, क्योंकि हमारे सूत्रों से जानकारी आ रही है कि भगवंत मान भी कुछ ही क्षणों में, कुछ ही देर में दिल्ली पहुंचने वाले हैं, ये हमारे सूत्र कह रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अब देखना है कि जब भगवंत मान आते हैं तो क्या भगवंत मान के साथ पंजाब से भी कार्यकर्ता आते हैं, देश के अन्य अन्य जहां जहां आम आदमी पार्टी के कुछ विधायक हैं वो लोग पहुंचते हैं। तो कल का दिन काफी महत्वपूर्ण होने वाला, खासतौर पर दिल्ली की राजनीति में एक तरफ भारतीय जनता पार्टी भी तमाम आरोप लगा रही है।
बिल्कुल, अगर मैं आम आदमी पार्टी का ट्वीट पढ़ूं, छह मिनट पहले ये ट्वीट किया है और लिख दिया है कि साफ ये लिख दिया है आम आदमी पार्टी ने कि मोदी का एक ही काल अरविंद केजरीवाल।
प्रज्ञा जी, प्रज्ञा जी, एक खबर, एक खबर, एक जी प्रज्ञा जी, एक खबर आ रही है, एक खबर ये आ रही है कि आम आदमी पार्टी रात में ही सुनवाई पर अड़ी हुई है।
हम्म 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 बोलिए बोलिए।
आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट जाकर ये मांग कर दी है।
हाँ हाँ
आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट आम आदमी पार्टी पहुंच चुकी है और ये मांग की है कि इस मामले की सुनवाई रात में ही की जाए, अभी इस मामले की सुनवाई की जाए, क्योंकि मसला ये था प्रज्ञा जी, जी मसला ये था कि इससे पहले हाई कोर्ट पहुंची थी आम आदमी पार्टी, हाई कोर्ट पहुंची थी और ये कहा जा रहा था कि केजरीवाल को ईडी के सामने पेश पेश कराने के लिए कोई ना कोई बहाना ईडी बनाएगी कि ईडी के सामने उनको हाजिर किया जाए कुछ पूछने के लिए, सम्मन देने के लिए।
बिल्कुल, यही बात मैं आपको भरत जी उस वक्त मैं आपको यही बता रही थी भरत जी। हाँ हाँ हम्म हाँ।
तो, तो कोर्ट से ये कहा गया था कि जब आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ईडी के सामने पेश हों तो ईडी उन्हें गिरफ्तार ना करे, आप ऐसा ऑर्डर दीजिए।
हम्म।
तो कोर्ट ने ऑर्डर देने से इनकार कर दिया था। उसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट आम आदमी पार्टी पहुंची थी, लेकिन ईडी ने इस दरमियान जो समय मिला, इस दरमियान जो जो समय मिला, समय देखिए आप, आज शाम आज शाम साढ़े तीन बजे के बाद से और शाम सात बजे तक का जो समय है वो ईडी ने ऐसा इस्तेमाल किया कि सुप्रीम कोर्ट में आम आदमी पार्टी की सुनवाई भी ना होने पाए और उससे पहले अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया जाए।
हम्म। हम्म।
ईडी ने अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से दूसरा मूव यह है कि रातों रात कल कल जब ईडी ईडी arvind kejriwal को कोर्ट में पेश करेगी और जज साहब से ये, ये मांगेगी कि न्यायिक हिरासत मांगेगी, इतनी दिन की न्यायिक हिरासत दीजिए, तो उसके बाद कुछ नहीं हो पाएगा।
हम्म।
उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि एक कोर्ट एक कोर्ट न्यायिक हिरासत अगर दे देगी दस दिन की, पांच दिन की, सात दिन की, चौदह दिन की, जो भी न्यायिक हिरासत देगी अगर दे देगी तो, तो उस बीच में फिर सुप्रीम कोर्ट भी ये कहने को मजबूर होगा, क्योंकि बहुत सारे डिसीजंस में देखा गया है कि सुनवाई पूछताछ करने के लिए अगर अगर एजेंसी समय मांग रही है, एजेंसी लेकर गई है तो पूछताछ करने की दिक्कत क्या है। लेकिन अभी अभी आम आदमी पार्टी सुप्रीम कोर्ट में अगर सुनवाई कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट को मना ले गई, अगर सुप्रीम कोर्ट ने अभी सुनवाई की इस मामले की, तो ये पॉसिबल हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल को कल सुबह कोर्ट पर कोर्ट पहुंचने से पहले कोर्ट पहुंचने से पहले ये ऑर्डर आ सकता है।
हम्म।
अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ गया तो कोर्ट पहुंचने से पहले ही ईडी को छोड़ना पड़ जाएगा अरविंद केजरीवाल को। अरविंद केजरीवाल को ईडी फिर गिरफ्तार करके, गिरफ्तार तो कर चुकी, जेल नहीं भेज पाएगी, यानी वो न्यायिक हिरासत जो लेना चाह, चाहेगी और हर हाल में न्यायिक हिरासत लेना चाहेगी, वो न्यायिक हिरासत नहीं ले पाएगी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। प्रज्ञा जी, ईडी प्रवर्तन निदेशालय।
और भरत जी, और और ज्यादा ज्यादा इंतजार नहीं करना है, सिर्फ आम आदमी पार्टी इस चीज का इंतजार कर रही है कि सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार का रिस्पांस आए और जल्द से जल्द इसी रात, आज की ही रात जल्दी सुनवाई हो, अरविंद केजरीवाल को राहत मिले। भरत जी, जिस तरीके से हम देख रहे थे कि समन के बहाने दसवां समन ये था।
जी, यही बात, यही बात, आगे अपडेट, आगे अपडेट प्रज्ञा जी, आगे अपडेट, यही बात, यही, यही बात, यही बात मैं कह रहा था, यही बात मैं कह रहा था कि पीएमएलए कोर्ट जो है इनका, पीएमएलए कोर्ट, उस कोर्ट में अरविंद केजरीवाल जी, उस, उस कोर्ट में अरविंद केजरीवाल की पेशी होगी और ये अपडेट आ गया है।
हाँ, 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 बोलिए बोलिए। हम्म हम्म जी जी।
अरविंद केजरीवाल को मेडिकल के लिए ले जाया जा रहा है। प्रज्ञा जी, बड़ा अपडेट आ रहा है।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल को मेडिकल के लिए ईडी लेकर के जा रही है ताकि आ, कोर्ट में अरविंद केजरीवाल या उनकी तरफ से ये ना कहा जा सके कि हमें मारा गया, पीटा गया, धमकाया गया, या फिर हमारे पास हम ये निशान है, ये हम हमको ये दिक्कत है, ऐसा वैसा है, हमारे साथ ये हुआ, ये ना कहने पाए। इसके लिए जो प्रक्रिया होती है, कानूनन प्रक्रिया, किसी को भी गिरफ्तार करने के बाद और गिरफ्तार करने के बाद उनको मेडिकल के लिए ले जाया गया है। मेडिकल में उनका एक सर्टिफिकेट बनेगा कि अरविंद केजरीवाल स्वस्थ हैं, कैसे हैं, जब गिरफ्तार किया गया तब उनका स्वास्थ्य कैसा था, वो वो एक सर्टिफिकेट बनेगा।
हम्म।
और उसके बाद अरविंद केजरीवाल को आज रात भर आज रात भर ईडी अपने हिरासत में रखेगी, अपनी गिरफ्त में रखेगी और फिर उसके बाद कल सुबह कल सुबह न्यायिक हिरासत मांगेगी, मांगेगी और मांगेगी। दो घंटे की पूछताछ के बाद प्रज्ञा जी, दो घंटे की पूछताछ के बाद अरविंद केजरीवाल को शराब नीति मामले में, शराब नीति घोटाले के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। ईडी बहुत मशक्कत, बहुत मशक्कत के बाद उनको घर से निकालने में कामयाब रही। और अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर, जैसे अभी अभिनव बता रहे थे कि ये तमाम सारी सुरक्षा एजेंसियों एजेंसियों के जवानों को तैनात कर दिया गया था, धारा 144 लग गई थी।
बिल्कुल भरत जी, हाँ।
जब हम लोग 8 बजे इस बात की चर्चा कर रहे थे कि आज अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हो जाएगी प्रज्ञा जी, और वो वो होता हुआ दिखाई दे गया, 9 नहीं बज पाया प्रज्ञा जी, 9 बजते बजते अरविंद केजरीवाल को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया और ये गिरफ्तारी बहुत समय से पेंडिंग थी और इस गिरफ्तारी के ऊपर इस जी
हम्म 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 बिल्कुल सही बात है भरत जी, बहुत बहुत पहले से ये कयास लगाए जा रहे थे कि अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो सकते हैं, लेकिन एक जो बात निकल करके आ रही है कि अरविंद केजरीवाल सीएम रहेंगे और दिल्ली की सरकार जेल से चलाएंगे, तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है भरत जी कि जेल में रहते हुए मुख्यमंत्री रहकर दिल्ली की सरकार चलाएंगे अरविंद केजरीवाल? और एक सबसे बड़ा सवाल ये है कि अब 2024 का चुनाव सर पर है, चुनाव से ठीक पहले अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी क्या इंडिया गठबंधन को बड़ा झटका देगी?
प्रज्ञा जी, एक हिसाब से अब ये मान लीजिए कि अब आप, आप मान कर चलिए कि 2024 का रिजल्ट घोषित हो चुका है।
हम्म।
अब आप ये मान कर चलिए कि 2024 का रिजल्ट घोषित हो चुका है, अब बचा क्या है? जब विपक्ष के सारे नेताओं को आप उठाकर जेल में डाल देंगे, हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री, सिटिंग मुख्यमंत्री को उठाकर जेल में डाल देंगे, अरविंद केजरीवाल जो एक शक्तिशाली मंत्री बनकर उभर रहे थे उनको उठाकर आप जेल में डाल देंगे, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को आप सीबीआई का नोटिस भेज रहे हैं। बिहार में तीसरी तरफ आप देखिए कि लैंड फॉर जॉब वाले मामले में, नौकरी और जॉब वाले मामले में लालू प्रसाद यादव के बेटे को, तेजस्वी यादव को पूछताछ के लिए इतनी बार बुलाया जा रहा है और उनके साथ भी कभी भी कुछ भी कैसे भी कर सकती हैं एजेंसियां। तो फिर अब काहे का चुनाव प्रज्ञा जी, काहे का चुनाव रह गया है 2024 का चुनाव? इसे चुनाव तो कहा ही नहीं जा सकता है। अब 400 सीटें घोषित करने की 400 सीटें घोषित मत कर, मत करे भारतीय जनता पार्टी। अब 400 सीटें घोषित करने का क्या मतलब हुआ? अब 543 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को दावा करना चाहिए कि हम 543 सीटें जीतेंगे, पूरी की पूरी सीटें जीतेंगे और इतिहास बनाएंगे। इस तरीके से ही अगर चुनाव लड़ना है, अगर चुनाव में इसी तरीके से उतरना है प्रज्ञा जी, तो चुनाव, फिर चुनाव लड़ने का मतलब क्या रह गया? चुनाव लड़ना हटाइए वहां से, अब चुनाव घोषित कर लीजिए और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में 543 सीटें, 543 सीटें घोषित कर देनी चाहिए कि भाई साहब अब आप जीते हुए करार दिए जाते हैं। जब सबको जेल में डालकर ही चुनाव जीतना है, 400 सीटें जीतनी है, तो फिर काहे का चुनाव प्रज्ञा जी? जब, जब आप ये देखिए कि जब, जब विपक्ष के मुख्यमंत्री तक सुरक्षित नहीं है, विपक्ष के मुख्यमंत्री सुरक्षित नहीं है, हेमंत सोरेन तक सुरक्षित नहीं है, केजरीवाल तक सुरक्षित नहीं है, कांग्रेस का खाता बंद हुआ जा रहा है, तो फिर चुनाव का क्या मतलब है?
हम्म।
तो जनता का तय करने का क्या मतलब है कि जनता तय करेगी, वोट करेगी, फिर चुनाव आयोग को इतना पैसा बहाने की क्या जरूरत है और बेकार का इतना सारा मेहनत करने की क्या आवश्यकता रह जाएगी? जब विपक्ष मुक्त करने के बाद ही चुनाव लड़ना है तो फिर इसका क्या मतलब रह जाएगा प्रज्ञा जी? इस बात का क्या जवाब हो सकता है?
हम्म।
इसके बाद तो चुनाव ही है, इसके बाद तो चुनाव ही है।
बिल्कुल सही। हम्म हम्म।
सिटिंग, सिटिंग सीएम्स को एक के बाद एक के बाद उठाकर जेल में डाला जा रहा है और एजेंसियों के जरिए उठाकर जेल में डाला जा रहा है, तो इसका क्या मैसेज निकलता है? इसका मैसेज तो यही है प्रज्ञा जी कि 400 सीटों के लिए यह सब हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। तो ये जो खौफ दिखाई दे रहा है, ये खौफ भी बिल्कुल बता रहा है कि ये 400 सीटों का सपना कुछ इसी तरीके से शायद आ, कामयाब होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आ, जो तरीके दिखाई दे रहे हैं बीजेपी के कि आ, जिस तरीके से सरकारों को तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। देखिए झारखंड में हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हो गई, अरविंद केजरीवाल के लिए तो कयास लगाई जा रही थी कि अरविंद केजरीवाल भी गिरफ्तार होंगे, और लीजिए आज ये खबर आई गई कि अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो गए हैं। ये साफ खौफ दिखाई दे रहा है। अभिनव, आप वहां पर हैं, अभी क्या अपडेट है आपके पास, अभी क्या कुछ हो रहा है, मैं जानना चाहूंगी आपसे।
अभी तो यहाँ पे यही अपडेट, ताजा अपडेट यही है कि अरविंद केजरीवाल को निकालने की यहाँ से अब पूरे शोर में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता यहाँ पे बैठे हुए हैं कि किसी भी हाल में अरविंद केजरीवाल को
हम्म हम्म कितनी देर में ईडी की टीम निकल रही है? कितनी देर में ईडी की टीम निकल रही है सीएम को लेकर के?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि क्योंकि अभी हमारे पास जो फुटेज वहाँ फुटेज जो दिख रहे हैं इसमें ये दिख रहा है कि पुलिस वहां से निकालने के लिए अरविंद केजरीवाल पूरा चाक चौबंद है। दोनों तरफ, सड़क के दोनों तरफ से पुलिस प्रशासन को पुख्ता इंतजाम करके खड़ा कर दिया गया है और किसी भी वक्त अरविंद केजरीवाल को अंदर से निकाला जाए।
हम्म
लेकिन आम आदमी आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो लगातार सड़कों पे संघर्ष कर रहे हैं, लगातार सड़कों पे डटे हुए हैं, मुख्यमंत्री आवास के गेट पे बैठे हुए हैं कि किसी भी हाल में हम यहाँ से नहीं हटेंगे और अरविंद केजरीवाल को यहाँ से ले जाने के लिए नहीं देंगे।
हम्म
तो ये सबसे बड़ी खबर है कि अब कब कब तक ऐसा चलता है, क्योंकि किसी भी वक्त अरविंद केजरीवाल को यहाँ से ले जाया जाए, जैसा कि सर ने कहा कि मेडिकल जांच के लिए भी उनको ले जा सकता है। तो तमाम तरीके के सवाल हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट में इसको लेकर सुनवाई चल रही है, आतिशी जी बार बार कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल ही हमारे मुख्यमंत्री रहेंगे और दिल्ली विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने भी इस बात का जिक्र किया कि हमारी जो अभी से कुछ दिन पहले जो बैठक हुई थी उसमें साफ तौर पे ये क्लियर हो गया है कि अरविंद केजरीवाल ही जेल से दिल्ली सरकार चलाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ये भी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी आरोप लगा रही है कि अरविंद केजरीवाल ऐसा नहीं कर सकते। अब देखना बहुत महत्वपूर्ण है कि अरविंद केजरीवाल क्या जेल से सरकार चला पाते हैं या फिर कोई और मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा।
हम्म
कल का दिन, मैं बार बार कह रहा हूं कि आज की रात और कल का दिन आम आदमी पार्टी के लिए और दिल्ली के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला, खासतौर पर भारतीय राजनीति के लिए कल का दिन काफी महत्वपूर्ण है। और कल देखना बहुत अहम है कि कल क्या कुछ होता है, क्योंकि कोर्ट का दरवाजा आम आदमी पार्टी खटखटा रही है। उधर ईडी कल अरविंद केजरीवाल को लेके पेश भी होगी और ईडी हमारे अभी जस्ट अभी तुरंत तुरंत की खबर हम आपको बता रहे हैं, हमारे ईडी के जो सूत्र हैं उससे खबर आ रही है कि अरविंद केजरीवाल से जो अभी पूछताछ हो रही थी उसमें बहुत सारे ऐसे सवाल थे जिसका जवाब अरविंद केजरीवाल नहीं दिए।
हम्म
ये अंदर के हमारे जो सूत्र हैं उसके द्वारा ये कहा जा रहा है कि इसको लेके भी अरविंद केजरीवाल को भी गिरफ्तार किया गया क्योंकि वो हमारे जांच में सहयोग नहीं कर रहे थे, क्योंकि बार बार ईडी यही कहती है कि हमारे जांच में सहयोग नहीं हो
हम्म
प्रज्ञा जी, प्रज्ञा जी, आम
रहा था।
हम्म जी जी भरत जी।
आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हुए हैं। उसमें बड़ा अपडेट, उसमें बड़ा अपडेट ये आ रहा है कि कांग्रेस कांग्रेस एक के बाद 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 भारतीय जनता पार्टी के ऊपर हमलावर है।
हाँ जल्दी बताइए। हाँ।
और प्रियंका गांधी ने प्रियंका गांधी ने जो ट्वीट किया है उसको एक बार की एक बार की दर्शकों के सामने पढ़ना चाहिए, दिखाना चाहिए। प्रियंका ने कहा है कि चुनाव के चलते दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल को इस तरह टारगेट करना एकदम गलत और असंवैधानिक है।
हम्म
राजनीति का स्तर इस तरह से गिरना प्रधानमंत्री, इस तरह से गिराना प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देता है, उनकी सरकार को शोभा नहीं देता है। अपने आलोचकों से चुनावी रणभूमि में उतर कर लड़िए, देखिए प्रियंका गांधी यहाँ पर कह रही हैं, साफ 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 narendra modi को घेर रही हैं इस ईडी की कार्रवाई के कार्रवाई के बाद।
हम्म हम्म
उन्होंने साफ साफ कहा है कि arvind kejriwal को इस तरह टारगेट करना बिल्कुल गलत है और चुनाव के समय एक मुख्यमंत्री को टारगेट करना बिल्कुल गलत है।
हम्म
उन्होंने कहा है कि इस तरह इस स्तर पर गिरना प्रधानमंत्री जी को शोभा नहीं देता है, narendra modi को शोभा नहीं देता है इस स्तर तक गिरना। उन्होंने ये कहा है कि अपने आलोचकों से चुनावी रणभूमि में उतर कर लड़िए, उनका डट कर मुकाबला करिए, उनकी नीतियों और कार्यशैलियों पर बेशक हमला करिए, यही लोकतंत्र होता है। मगर इस तरह देश की सारी संस्थाओं की ताकत का अपने राजनीतिक मकसद को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करना। देखिए यहां पर प्रियंका गांधी वही बात कह रही हैं, वही बात कह रही हैं। प्रियंका गांधी कह रही हैं कि सारी संस्थाओं की ताकत को, सारी संस्थाओं की ताकत को अपने राजनीतिक मकसद के लिए लगाना, पूरा करना, उनका इस्तेमाल करना, उन पर दबाव डालकर उन्हें कमजोर करना, लोकतंत्र के हर उसूल।
हम्म। और देखिए कड़ियां जोड़िए भरत जी, कड़ियां अगर आप जोड़ते रहेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरीके से बीजेपी काम कर रही है। जो बीजेपी के काम करने का तरीका है, जो खौफ है वो दिखाई दे रहा है। सरकार, चाहे वो सरकारों को तोड़ना है हो, फिर चाहे वो संस्थाओं का इस्तेमाल हो, किस तरीके से कांग्रेस के बैंक खाते सीज कर दिए गए हैं। आज राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि उनके पास कि, किसी कार्यकर्ता के लिए टिकट कराने तक के पैसे नहीं हैं। उसके बाद भी ये ईडी की कार्रवाई हम देख रहे हैं, वो भी उस समय पर भरत जी जिस वक्त पर इलेक्टोरल बॉन्ड्स ने बड़े-बड़े खुलासे किए हैं। जो लोग जिन कंपनियों
प्रज्ञा जी, प्रज्ञा जी, मैं आपको रोकना चाहूंगा, आपको रोकना चाहूंगा।
हम्म हम्म हाँ प्लीज बताइए।
एक बड़ी खबर, एक बड़ी खबर हमारे पास आई है दिल्ली से ही, बहुत बड़ी खबर आई है।
हम्म जी जी जी
arvind kejriwal की गिरफ्तारी के बाद एक और को हिरासत में ले लिया गया है। दिल्ली सरकार में आम आदमी पार्टी के भीतर से एक विधायक को हिरासत में ले लिया गया है। एक विधायक आम आदमी पार्टी की arvind kejriwal की गिरफ्तारी के बाद हिरासत में दिल्ली पुलिस ने उनको ले लिया है।
हम्म
उनका नाम भी सामने आ गया है, राखी बिरला। राखी बिरला को आम, आम आदमी पार्टी की विधायक हैं राखी बिरला, उनको दिल्ली पुलिस ने हिरासत में ले लिया है।
हम्म।
ये बड़ी खबर, बड़ी खबर प्रज्ञा जी निकल कर आ रही है, बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आम आदमी पार्टी की विधायक है राखी बिरला, उनको हिरासत में दिल्ली पुलिस ने ले लिया है। आम आदमी पार्टी की तरफ से एक तरफ arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लिया गया प्रज्ञा जी, और दूसरी तरफ, दूसरी तरफ आप देखिए कि उनके विधायक, उनकी जो विधायक हैं राखी बिरला, बेहद सक्रिय रहती हैं, बहुत मुखर रहती हैं और कई बार जो है विवादों में भी आ जाती हैं और काफी एक्टिव रहती हैं। उनको दिल्ली पुलिस ने हिरासत में, हिरासत में ले लिया है। और प्रज्ञा जी ये भी खबर निकल कर आ रही है कि दिल्ली में दिल्ली पुलिस को इस बात की आशंका है कि अरविंद केजरीवाल को हिरासत में ले, अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करने के बाद आम आदमी पार्टी के नेता कुछ प्रदर्शन, धरना या या ऐसी स्थितियां पैदा ना करने पाए। और राखी बिरला को किस लिए हिरासत में लिया है, किस लिए हिरासत में लिया है, ये कंफर्म किया जा रहा है।
उसके लिए आरएफ, हाँ हाँ हाँ
आम आदमी पार्टी की विधायक राखी बिरला को दिल्ली पुलिस ने हिरासत में लिया है।
भरत जी,
प्रज्ञा जी
सीएम आवास के बाहर आरएएफ की टीम भी खड़ी हो गई है ताकि किसी तरह का कोई विरोध प्रदर्शन ना होने पाए। और भरत जी, एक सबसे बड़ी बात मैं ये जानना चाह रही हूँ कि केजरीवाल की जो लीगल टीम है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। अगर सुप्रीम कोर्ट समय दे देती है तो फिर आगे क्या हो, क्या होने वाला है? क्या अरविंद केजरीवाल को राहत मिलेगी? ये क्या होने वाला है, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ भरत जी, आगे क्या कुछ हम देख सकते हैं? कल का दिन बहुत महत्वपूर्ण है, अभी आप बार बार कह रहे हैं।
आगे
हाँ बोलिए।
आगे देखिए प्रज्ञा जी, आगे सिर्फ और सिर्फ ये होगा अभी, क्योंकि अभी आम आदमी पार्टी, इसको चार्जिंग लगाना, यही लगाना। आगे देखिए जी, आगे देखिए प्रज्ञा जी, होगा क्या आगे?
हाँ जी, जल्दी जल्दी बोलिए भरत जी। हाँ हाँ
होगा ये कि आम आदमी पार्टी अभी चाहेगी कि अभी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो। आम आदमी पार्टी ये चाहेगी कि सुप्रीम कोर्ट अभी रात में खुले और रात में ही इस मामले पर सुनवाई हो, वो भी वो भी इसलिए क्योंकि अगर सवेरा हो गया और 10 बज गया तो 10 बजने के बाद फिर गेंद चली जाएगी ईडी के पाले में।
हाँ।
ईडी अरविंद केजरीवाल को पेश कर देगी जज साहब के सामने और ये कहेगी कि हमको अरविंद केजरीवाल की कस्टडी चाहिए, न्यायिक हिरासत चाहिए।
हम्म।
लेकिन उससे पहले उससे पहले आम आदमी पार्टी सुप्रीम कोर्ट से उस अपने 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 उस केस में मामला लेना, अपने उस केस में डिसीजन लेना चाहती है जिसमें वो इससे पहले लोअर कोर्ट में गई थी, जिसमें लोअर कोर्ट में ये कहा था कि ईडी हिरा ईडी पूछताछ कर सकती है, ईडी पूछताछ करे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ईडी हमारे सिटिंग सीएम को गिरफ्तार ना करे, जेल में ना लेकर जाए, जो कि कोर्ट ने मना कर दिया था।
हम्म।
अब सुप्रीम कोर्ट में वो रात में सुनवाई चाहती है, मांग कर दी है सुप्रीम कोर्ट में कि रात में सुनवाई हो अरविंद केजरीवाल के इस मामले पर। और मामला बनता भी है प्रज्ञा जी रात में सुनवाई का, क्योंकि अगर कल का दिन सूरज निकल आया कल की तारीख का, और कल अगर 10 बज गया तो 10 बजने के बाद फिर अरविंद केजरीवाल को कोर्ट में पेश कर दे कर देगी ईडी, ईडी कोर्ट में पेश पेश कर देगी और ईडी फिर न्यायिक हिरासत मांगेगी।
हम्म हम्म। हम्म।
उससे पहले अगर कोर्ट खुलवाने में कामयाब होती है आम आदमी पार्टी तो कुछ राहत की उम्मीद की जा सकती है कि अगर मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट से फैसला आ गया कि ईडी गिरफ्तार कर सकती है, गिरफ्तार ईडी पूछताछ के लिए अरविंद केजरीवाल को बुला सकती है लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं कर सकती, अगर इस तरीके का फैसला आ गया सुप्रीम कोर्ट से और और इस तरीके की इस तरीके का कमेंट जज साहब ने कर दिया सुप्रीम कोर्ट से, तो यह आम आदमी पार्टी की बहुत बड़ी जीत होगी और यह भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा झटका होगा। प्रज्ञा जी, दिल्ली के भीतर दिल्ली की सात सीटों पर भारतीय जनता पार्टी की हलक सूख चुकी है। हालात ये है कि अपने जो सिटिंग सांसद हैं उनमें से कई ने तो संन्यास ले लिया, लिख दिया कि हम संन्यास लेते हैं, उनमें से उनमें से कई तो ऐसे हैं जिन्होंने कहा कि हम लड़ेंगे नहीं। भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के भीतर अपने सांसदों के टिकट बदलने पड़ गए, लोग बदलने पड़ गए दिल्ली के भीतर। भारतीय जनता पार्टी की हालत यह है। और अगर arvind kejriwal बाहर रहते हैं चुनावों में तो फिर आम आदमी पार्टी के लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, आ, माफ करिए, बीजेपी के लिए बहुत बड़ा, आ, बहुत बड़ा डेंट और बहुत बड़ा खतरा बनकर रहेंगे। narendra modi के का जो 400 का सपना है, वो सपना, वो सपना, वो सपना अधूरा, वो सपना अधूरा रह सकता है।
भरत जी, मैं ये जानना, हाँ,
और भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पर ये नहीं चाहती है कि उसका सपना अधूरा रह जाए।
हम्म,
narendra modi जो ये बात चाहते हैं, narendra modi जो चाहते हैं, narendra modi जो चाहते हैं कि वो रिकॉर्ड बनाकर जाएं आखिरी बार जब वो प्रधानमंत्री बन रहे हैं तो इतिहास में उनका नाम लिखा जाए, किताब में उनका नाम लिखा जाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
छपास के बारे में तो पूरी दुनिया वाकिफ है, लेकिन जो इतिहास बनाने की उनकी उन, उन, उनकी जो जिद है, उस जिद में arvind kejriwal बहुत बड़ा राह का रोड़ा है।
हम्म,
और इससे पहले हेमंत सोरेन बहुत बड़ा राह का रोड़ा बन रहे थे। शराब नीति घोटाले का आरोप arvind kejriwal के ऊपर है और उस आरोप में देखिए, और इस आरोप में था क्या कि 35 करोड़ रुपए का कुछ मसला था प्रज्ञा जी, 35 करोड़ रुपए चेक से ले लिए थे और इस मसले को 100 करोड़ रुपए का बता रही है ईडी कह रही है कि 100 करोड़ रुपए का ये शराब वाला मामला है, क्योंकि दिल्ली में शराब नीति को बदल कर जो है, नीति को बदल दिया गया था।
हम्म, हम्म, हम्म,
इस नीति के बदलने से शराब माफियाओं को, जो माफिया वर्ड यूज किया जाता है, उनको इतने इतने रुपए का जो है फायदा हो गया। अब देखिए, अब दूसरी तरफ ये देखिए कि ईडी की बॉन्ड के जरिए, बॉन्ड के जरिए भारतीय जनता पार्टी को भारतवर्ष में सबसे ज्यादा चंदा मिला भारतीय जनता पार्टी को।
हम्म, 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 हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी को जब चंदा मिला प्रज्ञा जी, जब चंदा मिला तो चंदा मिलने के बाद में कई कंपनियां ऐसी हैं जिनको सरकारी ठेके मिल गए प्रज्ञा जी, और कई कंपनियां ऐसी हैं, कई कंपनियां ऐसी हैं, कई कंपनियां ऐसी हैं प्रज्ञा जी जिनके ऊपर पहले छापा पड़ता है, पहले छापा पड़ता है और फिर वो कंपनियां बॉन्ड खरीद लेती हैं और फिर वो कंपनियां पार्टी को चंदा दे देती हैं, फिर वो कंपनियां बच जाती हैं, उनका उनके ऊपर जो छापा पड़ा वो छापा फिर वापस हो जाता है, फिर वो छापा स्थगित हो जाता है, वहीं रह जाता है, फिर उनके पीछे से जो एजेंसियां हैं वो गायब हो जाती हैं।
और भरत जी, जिन कंपनियों का टर्न, टर्नओवर 500 का, हम्म,
आप ये देखिए, इसी देश में, इसी देश में ये हो रहा है।
भरत जी, हम्म,
और अगर arvind kejriwal ये जो 34-35 करोड़ रुपए बताए जा रहे हैं कि शराब उद्योगपतियों से या शराब का धंधा करने वाले लोगों से लिए जो आरोप लगाए जा रहे हैं, यही बॉन्ड में ले लेते, यही बॉन्ड में ले लेते तो आज के सबसे बड़े राजा हरिश्चंद्र, राजा हरिश्चंद्र होते, कितना भी पैसा खा जाते, डकार जाते, देश लूट लेते, मक्कारी कर जाते, देश बेच डालते, लेकिन बॉन्ड पर बेचते, बॉन्ड पर देश बेचते, बॉन्ड पर दिल्ली बेच डालते तो अच्छा था।
हम्म, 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 भरत जी, जिन कंपनियों ने, जिन कंपनियों का टर्नओवर ही 500 करोड़ के करीब है, उन्होंने हजार हजार करोड़ का चंदा दिया।
बॉन्ड पर दिल्ली बेच डालते प्रज्ञा जी, बॉन्ड से दिल्ली बेचते तो ठीक था, बॉन्ड से सरकार बेच डालते तो ठीक था, बॉन्ड से कुछ भी बेच डालते ठीक था, लेकिन ऐसे नहीं कर सकते, बिना बॉन्ड के नहीं।
हम्म।
इस देश में देश बेचने का, देश सरकारी कंपनियों के ठेके बेचने का जो सिस्टम लागू किया गया था वो बॉन्ड के जरिए किया गया था। बॉन्ड कौन लेकर आया था? भारतीय जनता पार्टी। बॉन्ड को अवैध किसने करार दिया? इस देश के सुप्रीम कोर्ट ने। बॉन्ड को बैन किसने किया? सुप्रीम कोर्ट ने। बॉन्ड क्या था? बॉन्ड काला धन काले तरीके से पार्टियों तक पैसा पहुंचाने का एक रास्ता था, जिसको कानून बनाकर वाइट कर दिया गया था।
हम्म।
प्रज्ञा जी, इस देश में ये सब हो रहा है, ये सब हो रहा है इस देश में।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है और किस तरीके से ब्लैक का व्हाइट, व्हाइट का ब्लैक हो रहा है, ये भी साफ साफ दिखाई दे रहा है। भरत जी, मैं ये जानना चाहूंगी कि अभी राखी बिरला को गिरफ्तार किया गया है, अपने का उन्हें डिटेन किया गया, उनकी गिरफ्तारी के पीछे क्या कारण निकल कर के आ रहा है? खैर, मैं पहले इसके लिए अभिनव के पास जाऊंगी। अभिनव, क्या आपके पास कोई अपडेट है कि एक विधायक है आम आदमी पार्टी की राखी बिरला?
एक एक अपडेट, एक एक अपडेट अभी तुरंत तुरंत एक अपडेट गिरा है प्रज्ञा जी, तुरंत एक अपडेट गिरा है, तुरंत एक अपडेट गिरा है।
हाँ हाँ हम्म
वो प्रज्ञा जी बड़ा अपडेट ये है, बड़ा अपडेट ये है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अभी रात में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो सकती है।
हम्म हम्म
प्रज्ञा जी, उम्मीदें उम्मीदें आम आदमी पार्टी की जाग जाग रही हैं, उम्मीदें आम आदमी पार्टी की जागती हुई दिखाई दे रही है।
अच्छा, बिग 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 ब्रेकिंग। हम्म
प्रज्ञा जी, रात में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर सकता है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई हो सकती है प्रज्ञा जी।
हम्म
और सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट को एक अपडेट आ रहा है, एक सेकंड रुकिएगा जी, बताइए।
जी, देखिए किस तरीके से इंतजार में थी कि जल्द से जल्द सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार जो हैं उनका उनका हाँ
एक एक अपडेट एक अपडेट एक अपडेट और एक अपडेट और हमारी टीम की तरफ से एक अपडेट आया है।
हाँ।
एक अपडेट ये है कि ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के घर जा रहे हैं अरविंद केजरीवाल के वकील।
हाँ, बोलिए बोलिए।
बड़ा अपडेट प्रज्ञा जी, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के घर अरविंद केजरीवाल के वकील जा रहे हैं, रजिस्ट्रार से तुरंत सुनवाई की मांग करेंगे केजरीवाल।
बिल्कुल रजिस्ट्रार के रिस्पांस के लिए इंतजार किया जा रहा था।
और एक चीज जो मैं कह रहा था इससे जी, एक चीज
हाँ, और अब खबर ये निकल करके आ रही कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो सकती है। सिर्फ इतना बताइए कि कितने चांसेस हैं कि इसी रात को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो सकती है और शायद अरविंद केजरीवाल को राहत मिले?
देखिए प्रज्ञा जी, सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार है, सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार है कि कोर्ट में आए बिना ही जज घर से भी सुनवाई कर सकते हैं। जजों को यह अधिकार है कि वो अपने घर में भी अदालत लगा सकते हैं।
हाँ।
जजों को यह अधिकार है कि वो अपने जिस कमरे में बैठे हों उस कमरे में भी सुनवाई कर सकते हैं।
हम्म।
इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, सुनवाई करने में कोई दिक्कत की बात नहीं है।
हम्म।
अगर जज साहब ये तैयार हो जाते हैं, जज साहब इस मामले को ऐसा मानते हैं कि सवेरे तक कोई बड़ी अनहोनी हो सकती है, सवेरे तक कोई दिक्कत हो सकती है, तो फिर जज इस मामले में इस मामले में सुनवाई करने के लिए तैयार हो सकते हैं। और जहां जिस हालत में जज साहब बैठे हुए होंगे उस हालत में वो सुनवाई कर सकते हैं प्रज्ञा जी। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि सुनवाई रात में हो या सुनवाई बहुत बड़ी बात है, इसके लिए अदालत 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 खोलने की जरूरत पड़ेगी, अदालत की बत्तियां जलाने की जरूरत पड़ेगी, पोछा लगाने वाला पी, पियून चाहिए होगा, एक आदमी चाहिए होगा जो पहले कुर्सियां साफ करे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा कुछ नहीं है, जज जहां जैसे जिस स्थिति में भी बैठे हो उस स्थिति में सुनवाई कर सकते हैं, लेकिन जज इस पर राजी होने चाहिए।
हम्म।
बात सिर्फ और सिर्फ इतनी है प्रज्ञा जी।
हम्म।